हेलो राधे राधे गुड़ मॉर्निंग सुबह के बज रहे हैं अब भी साड़े पांच पजे का टाइम था और जैसे ही मैं उट कर बाहर आई न तो मैं यहीं पर चेर डाल कर बैठ गई हूँ पानी मैंने पी लिया था और अपनी लिए चाए भी बना ली है और हलकी हलकी बारिस हो रही है जब बारिस होती है न तो चाए पीने का मज़ा जो है न दुगना हो जाता है तो बस यहीं से मैं देख रही थी कि एक गाय जो है न इस तरह से भींग रही थी हो पानी में तो इस समय बारिस के समय में जो है नहीं खास कर तीनों ही सीजनों उन्हें जानवरों की बड़ी दिक्कत होती है तो वस वह बिजारी भीइंग रही थी और कहीं आसरा जो है नकियों जानवर डूडता है tulis वही posição है तो हम सबको मिलकर जो है न इन गायों के लिए ज Examples कुछ ना कुछ करना चाहिए अगर हमको ने अगर आज कुछ नहीं किया न तो सायद एक समय ऐसा आएगा कि हमारी आने वाली पीडियों को जो है न गाय सायद देखने के लिए ना मिल पाए क्योंकि लोग पता है दूद के लिए गाय बान लेते हैं जब दूद देना बंद कर देती है तो उसको भगा देते हैं इसलिए गायों की जो नस्ट है वो दीरे दीरे मुझे ऐसा लगता है खतम हो जाएगी और गाय जो है न मुझे सच में बहुत अच्छी लगती है मैं आपको दिखा दूँ अपने जीना दिखा दूँ तो वाइट और ब्लैक कलर का जीना बनके तयार हुआ है उपर जो आप ब्लैक देख रहे हैं ये है ग्रेन आइट और वाइट कलर की जो है न ये टाइल्स है जो हमारे घर की फ्लोर में यूज होई थी तो वही टैल्स हमने यहाँ पे लगवा दी है इसकी पूरी कोस्टिंग कितनी पड़ी है तो मैं आपको बताओं जो लगवाने का है वो हमें पढ़ाता सारे 400 का एक जीना है अब आपके सहर में जिस हिसाब से लगता होगा उस हिसाब से आप देख सकते हैं तो हमारा एक मैं थोड़ा सा हाइफाई जाना रहते हैं और क्या पता आपके सहर में भी अतना ही लगता हो तो सारे 400 का एक जीना पड़ा है गरे नाइट थोड़ा सा महंगा होता है तो आप जिस तरह का गरे नाइट यूस करोगे उस हिसाब से जो है आपको इसका प्रास जोहना देना प पैसे ही हम जाना सामान वगरा उठाते हैं, उतरना चड़ना बहुत जाना होता है, तो इस चटनक नी का डर रहता है, इसलिए ग्रिनाइट का जीना जाना बनाया जाता है, और मेरी एक सस्क्राइबर ने कहा था कि दीदी आपने इतने चिकने जीने बनवाए हैं, गिरने का ड हो जाएंगे जब कुछी चीज को यूज करते हैं, सुरू सुरू में थोड़ी कटनाई होती है, लेकिन जीने शारे हो जाते हैं, और पट्टों को देखे गा जाना गाता हैं , तो घेंगे, तो बहुता साथ जाते हैं, तो मुझे थोड़ा सा पसंद है इस वज़े से मैंने इसके साथ गई हूँ और इस तरह की इसमें बाइट के लिगी पट्टी आप लोग देख पा रहे होंगे इसमें बाइट के लिगी पट्टी लगी हुए इसे साथ वीडिंग बगरा बोलते हैं तो दीरे दीरे जब काम करवाया ना तो मुझे भी इस सारी चीज़ों की नौलिज जो है न बहुत अच्छे से हो गई है कॉस्टिंग के बारे में मैंने इसलिए बताया क्योंकि कुछ लोग पूछ रहे दे दी कितने का पड़ा तो ये थोड़ा सा अगर गिरिनाइट के साथ जाते हैं थोड़ा सा आपको महेंगा जो है न पड़ता है ये तो इस तरह से जो है न जीनाब बनके तयार हो गया है आप लोग मुझे बताना जरूर की आपको कैसा लग रहा है मुझे तो सच में बहुत अच्छा लग रहा है वैसे आप लोग बताना की कैसे लग रहा है और मैं आपको एक बात बताओं कि आप कितना भी सोच लो आप कितने भी दिमाग में बिचार लगा लो कि हमें ये करवाना है हमें वो करवाना है लेकिन हर चीज समय के हिसाब से ही होती है आपके हिसाब से कुछ नहीं होगा दो साल पहले मकार मनकर तयार हो गया था लेकिन जी चीच का समय आएगा, उसी समय के according जो है ना सारी चीचे होती है आज हो रही है, बहुत बारी को बिल्कुल सलो सलो वाली बारिस हो रही है मारे साइर में तो बहुत कम बारिस होती है मतलब ऐसा बहुत ही कम होता है कि तीन-चार घंटे के लिए थोड़ा तेज पानी बरस जाए तो बहुत कम पानी बरसता है मतलब थोड़ा थोड़ा सा बरसता है दुनिया में दुनिया हरका पानी बरसेगा ना तो हमारे थोड़ा थोड़ा पानी बरसेगा इसमेंसे जो एना एक नल लीक हो रहा है तो बहुत ज़ना पानी पानी फैल रहा है तो इसको मुझे जो एना टाइट करना है जितनी बार आती हूं उतनी बार सोच लेती हूं कि मुझे प्लास लेकर उपर जाना है लेकिन बस वही है कि मुझे ध्यान नहीं रहता है तो देखिए कितना पानी समय से बहरा है और टंकी अक्सर ऐसा होता है कि खाली हो जाती है सी के चक्कर में तो मैं जाओंगी नीचे जब दुबारा उपर आना होगा तो मैं इसके लिए प्लास लेकर आओंगी और कुछ इस तरह से जो है ना फैलान फैला है भाईया और लोग जो है ना सामको जाते हैं तो इस तरह से बुरी तरह फैला जाते हैं तो जितना हो सकता है मैं समय लेती हूं और थोड़ा थोड़ा करके आप लोगों को दिखा देती हूं कि इतना इतना काम हो चुका है और अब और भी कुछ होना है तो मैं आपको नएस वीडियो में देखाऊंगे कि अब और क्या क्या काम होना है और इसके साइड में जो इसको बॉर्डर बोलते हैं वो जो हैना हम रुक टाइल्स का लगवाने वाले हैं क्योंकि बहुत सारा टूटन वाला टाइस जो हैना हमाले पास बचा होगा है तो उसी का लगवाएंगे क्योंकि ये सारा सामान बेष्ट हो जाएगा और उमें कुछ भी बेष्ट नहीं करना है क्योंकि सब चीज़ा जो हैना बहुत महंगी पड़ती है इसे मैं सोचकर यही गई थी उपर कि थोड़ी दिर मैं उपर बैठूंगी लेकिन बारिस हो रही है पुरी गिली हो जाओंगी और मझे अभी जाड़ू पहुचा भी करना है तो कि एक कपड़े गिले गिले हो जाए ना तो जाड़ू पहुचा करने में अपड़ी दिक्कत होती है तो फिर मैं जो है ना नीचे आ गई हूँ उपर से जीना एकदम ब्लैक दिखता है और नीचे से जब आप देखते हो तो एकदम सफेद और ब्लैक दिखता है मतलब वाइट और ब्लैक दिखता है क्या मैं हिंगलेस और इंदी को मैच करी हूँ जीना मैं जो बोलती हूं कि हमारे या लोकल भासा में जो है न सीडियों को जीना ही बोला जाता है इसलिए मेरे मूझ से जो है न जीना ही निकलता है जीना मतलब सीडिया किसी न पूछा आता दे जीनी का मतलब क्या होता है मतलब सीडिया उसको सीडिया बोलते है तो हर मतलब स तो मेरा फुल डे इतना जना बयस्तता वाला रा उसके बाद मैंने कोई वीडियो नी बनाया और आज मैंने कहाना भी कुछ नी बनाया था केबल बेसन के चीले बनाया थे मैंने और बेटू ने मिलकर खा लिये हैं और इतनी धूल धूल हो रही है नो जब ग्रेनाइट गिसता तो आपके घर में पूरा धूल-दूल हो जाता है उस धूल के चक्कर मेरा सिर भारी हो रहा था तो फिर में थोड़ देर लेट गई थी क्योंकि मेरा सिर दुख रहा था और जना देर नहीं लेट पाई क्योंकि वही मसीनों की आवाज आती है तो आपको जना नीन वगर आती तो फिर मैंने फटा आपर बैट सी टेक्सी की है और जितने मेरे कपड़े वपड़े थे साब मेने कपड़े एकसी लगाए है और मैं आगे हूं किचिन में अब जो है ना मुझे करना है खाने की तयारी आलू और तुरई की सबजी जो है ना मैंने काट ली थी तो आलू तो मुझे ना बेटू की कभी चिंता नहीं होती तो उसकी बहुत अच्छी आदत है कि वो मुझे बिल्कुल परेशान नहीं करता है जब मैं जाना ब्यास्त होती हूं वो देख रहा है कि ममी बहुत जाना ब्यास्त है तो वो अपने खाने पीने की चीज़ा जो है ना समी का जूस बना रहा है तो अपना ध्यान बेटू अपने बहुत अच्छे से अपने लिए रख लेता है जब यह उसको भूग लगती है तो वो कुछ ना कुछ बना के खा लेता है घर में मैं जैसे की उबले हुए चने और भुने हुए चने मूफली जो भुनी हुई होती है तो फिर वो उसी साब से जो है ना मैं बेवस्ता बना के रखती हूं कि जब यह उसको भूग लगे तो वो इन सारी चीज़ों को खा ले और बेटू की एक बहुत अच्छी आदात है वो यह कि वो बाहर का बहुत कम खाता है हां खाता तो ऐसा नहीं है कि उसने बिलक कम खाता है जाना तर्व हेल्दी चीज़े ही खाता है क्योंकि मैं ऑप्सन ही यही सारे रखती हूं और इसको पसंद भी आती है जब आप एक बार अपनी हेल्थ की तरफ धिहान देने लगते हो ना तो आप अंच्छन चीज़े खाना एकदम अवाइड कर दोगे धीर दीर जड़े खान होती है कि मैं घृना तो यहांट करदेनें कहीं जो खे लिदा है देने ठीस 足ते हैं ऐससे में तूड़ाने चाहे के सांती थोड़ा से कप चाय पीनी है क्पूंकि में त county ना घ्र गिसनी से धून होती है व्हाइसा लग रह लगर है कि मेरे ऑलों सुझ हे मुझे एक खुब सारा तेल लगाना है तेल लगाने के बाद चाहिए आज तो मैं सिर नहीं दूंगी लेकिन जो है ना मुझे नेस्डे जरूर दोना चैसे बहुत गंदा सिर लग रहाएं क्योंकि पर्सो जो हैना मेने हरी महंदी लगाई थी उसके बाद मैंने इंडिको पा.... लेकिन एन तेल नहीं लगाया है जब भी आप हरी महंदी लगाओ और इंडिको पाउडर लगाओ न तो अपने बालों में आप तेल जरूर लगाना तभी अच्छे सी उभर के जो ही ना कलर आता है और बाल भी बहुत अच्छे हो जाते है और महनी लगाने के बाल तो बैसे बाल बहुत कड़क कड़क सी हो जाते है अगर आप तेल नहीं लगा होगे ना तो वजीब सी बाल लगते हैं बहुत रुखा बना जाता है वालों मैं तो वस वही है तो चलिए मैं फटापट बालों मैं तेल लगाती हूं और हाम मैं तेल कौन सा लगाती हूं अपनों मुझे अकसर पूछते हो दिदी आप तेल कौन सा लगाती हूं तो बैसे तो मैं आपको कई बार बता चुकी हूं सर् अपना जूस दिखा रहा है मुझे तो बहुत अच्छा होता है और मौसम के हिसाब से तो देखिए आपके बाल जढ़ेंगे जढ़ेंगे आपको नहीं कर सकते हो यह मुझे आ गया है ममी तुम जूस पीलो मैंनो उसको बोला बेटा मुझे चाहे पीनी है मैं जूस नहीं प्य सीजन होता है इसमें बाल जढ़ते ही जढ़ते हैं सब के जढ़ेंगे तो बैस्ट होता है नारिल का तेल और इसमें थोड़ा साब कड़ी पत्ता मिला लो हलका गुन-गुना करके अगर बालों में लगाते हो तो बहुत अच्छा बहुत अच्छे इसके रिजल्ट है मुझ कि इतना हलका मैसूस होने लगा ना जितना मेरा भारी सर्था ना वो सब उतर गया आज के लिए इतना ही मिलेंगे ना इस वीडियो में रादे रादे